पजाबी गवनांद वेचे वड़ी गवन निकड़ के आ रही है आज देश दे परदानमंतरी नरेंदर मोधी ने देश नू संबोधित कीता है ते उना ने वड़े एलान भी कीते ने वर्षा रितु दरान करिशी शेत्रा देवेचे ज़्यादा काम होंदा है ते दूजे सेक्टरा देवेचे कुछ सुस्ती हुदी है ते हारांदा सीजन पार देश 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 देपरदानमंतरी नरेंदर मोधी ने गरीब कलियान योजना दा विस्थार नमंबर दे पांज मीन्या वेच पांज किलो कानक हरेक परवार दे लोकानों दती जावेगी ते इदे नाड एक किलो चने दी दाल विलकोल मोधी दती जावेगी नबे हजार क्रोड दा इस पूरे प्रजाक्ट विच खर्चा आवेगा पिछले तिन मीन्या दा खर्च जोड़या जावे ता पूरे डेड़ लख क्रोड पिया आएगा साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपू गोष्णा करने जा रहा हूं साथियों हमारे यहां वर्षा रूतू के दोरां और उसके बांद मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में एगरिकल्टर सेक्टर में ही ज्यादा काम हो कि अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ति रहते हैं जुलाई से धीरे धीरे जोहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरू को निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा खृष्णा जन्मास में आएगी गणेश चतुर्थी आएगी ओनव होगा और आगे जाएं तो गाटी बिलू है नवरात्री है दुरजा पूजा है दशरा है दिपावली है चठी महिया की पूजा है तो हारों का ही समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को धान में रखते विए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीव कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जने ना यानि 80 करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए 80 करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा हुआ हुआ हुआ